आज मैं आपको एक स्टोरी शेयर करूंगा एक पर्सन के बारे में जिनका नाम था बोथियस। मेडिवल एज में एक बुक थी जो बहुत सबसे ज़्यादा पढ़ी जाने वाली बुक में आती थी, जिसका नाम था कंसोलेशन ऑफ फिलॉसफी। आज का वीडियो अंत तक आपको इसलिए देखना चाहिए अगर आप चाहते हैं कि आपकी लाइफ में कोई भी अप एंड डाउन्स आए आप उसको हैंडल कर लें। अगर आप अपनी हैप्पीनेस को इंश्योर करना चाहते हैं, whatever it takes, life की सिचुएशन कुछ भी हो, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। सो, अब हम बात करते हैं बोथियस की। बोथियस की लाइफ की रियलिटी ये थी कि वो जो भी एक पर्सन की जो ड्रीम लाइफ होती है वो उनकी लाइफ की रियलिटी थी। रिच थे, पावरफुल थे, अच्छी फैमिली थी, उनके बच्चे बहुत अच्छे थे, सब कुछ बिल्कुल ड्रीम लाइक सिचुएशन में वो थे। वाइज पर्सन थे, वाइज थे, लर्नेड थे, इसलिए जो उनके एम्पायर के जो किंग थे उन्होंने उन्होंने वो उनको अपने जो भी इनर सर्कल, उनका जो क्लोज टीम होता है उसके वो मेंबर थे। और जितने भी वाइज लोग होते हैं उनकी रिस्पेक्ट हम उनको हमेशा रिस्पेक्ट मिलती है। और जो सोसाइटी वाइज लोगों की रिस्पेक्ट नहीं करती है वो सोसाइटी दुखी हो रहती है, बर्बाद हो जाती है। सो, होता क्या है कि अचानक से उनका नाम एक कॉन्स्पिरेसी में आ जाता है। एक कॉन्स्पिरेसी का पता चलता है जिसमें कुछ लोगों ने राजा को मारने की कोशिश की थी, उसमें उनका भी नाम आ जाता है। अब वो बात सही थी गलत थी वो एक अलग बात है, उस पर हम लोग फोकस नहीं करेंगे। तो उनको सज़ा मिलती है कि विद इन वन मंथ उनको डेथ सेंटेंस की सज़ा मिलती है। उनको उनको उनके पास बस एक महीने का टाइम होता है और एक महीने बाद उनको डेथ सेंटेंस की सज़ा मिलती है। तो वो जो लास्ट मंथ था उनके लिए काफ़ी मुश्किल था एज एक्सपेक्टेड। उस लास्ट मंथ में वो एक काउंसलर की हेल्प लेते हैं ताकि वो लास्ट मंथ को निकाल पाएँ, अपना ठीक से मैनेज कर पाएँ। और उसी लास्ट मंथ में उन्होंने ये बुक लिखी जिसका नाम है कंसोलेशन ऑफ फिलॉसफी। इसमें उन्होंने चार की मैसेजेस शेयर किए जो मैं आपको शेयर करूंगा। सारे डीप मैसेज हैं, इसलिए आप उसको ध्यान से समझने की कोशिश कीजिएगा। उनका जो पहला मैसेज था वो था accept the existence of fate. वो ये कहते थे कि लाइफ में जो होना है वो तो होगा, आप उसको रोक नहीं सकते। सो, फेट के एग्जिस्टेंस में आपको एक्सेप्ट करना पड़ेगा क्योंकि लाइफ अनसर्टेन है, कभी भी कुछ भी हो सकता है, जो कि काफ़ी हद तक आप शायद उसको रिलेट भी कर पा रहे होंगे अगर हम लोग अगर हम लोगों की लाइफ को स्टडी करें तो। मैसेज नंबर टू, उन्होंने ये कहा कि जिन भी चीज़ों से आप बहुत ज़्यादा प्यार करते हो, आपकी लाइफ की जो भी अचीवमेंट है, आपके पास पैसा ज़्यादा है, आप सक्सेसफुल ज़्यादा हो, अगर आप आपको लगता है कि आप बहुत अच्छे दिखते हो, आप फेमस हो, जो भी चीज़ें जो भी ऐसी चीज़ें हैं जिनसे आप बहुत ज़्यादा अटैच्ड हो, जिनको आप बहुत ज़्यादा प्यार करते हो, ये सब ट्रांजिटरी है, ये सब मोमेंटरली है, ये सब क्षणिक है, अभी है और कभी भी आपकी लाइफ से जा सकता है। Now the message number three, वो ये कहते थे कि अगर आपने लाइफ में बहुत कुछ खो दिया हो या अगर सब कुछ भी खो दिया हो तो आप ये समझिए कि आपकी लाइफ की जो पॉजिटिविटी थी वो नेगेटिविटी पे डोमिनेट कर गई। ये थोड़ा गहरा मैसेज है, इसको मैं थोड़ा डिटेल में आपको एक्सप्लेन करता हूँ।
देखिए, हम लोग की लाइफ में जितनी भी चीज़ें आती हैं उनसे दोनों चीज़ें एसोसिएटेड होती हैं, पॉजिटिव भी नेगेटिव भी। ऐसी कोई चीज़ नहीं होती है जिससे केवल पॉजिटिव चीज़ें एसोसिएटेड होती हैं, जिसका केवल पॉजिटिव साइड होता है। फॉर एग्जांपल, आपने लाइफ में कई बार ऐसा कुछ चाहा होगा किसी पर्सन को, किसी रिलेशनशिप को, किसी भी चीज़ को, जो पहले तो आप बहुत पॉजिटिव थे लेकिन थोड़े टाइम बाद उसी से आपको दुख मिलने लगा। इसका मतलब हर चीज़ से दोनों चीज़ें जुड़ी हुई हैं। तो वो ये कहते थे कि अगर आपने बहुत कुछ खो दिया हो या सब कुछ भी खो दिया है तो आपको ब्लेम या कंप्लेन करने की ज़रूरत नहीं है। आपको ये समझने की ज़रूरत है कि जो पॉजिटिव था वो नेगेटिव पे डोमिनेट कर गया, और ब्लेम बिल्कुल नहीं करना है, कंप्लेन बिल्कुल नहीं करना है, क्योंकि इससे आपका दुख बढ़ेगा, कम कभी नहीं होगा। Now message number four, ये सबसे इम्पॉर्टेंट है। देखिए, लाइफ में कुछ भी हो सकता है, हम लोग की परिस्थिति चेंज हो सकती है, होती है, हुई है, जो भी हमारे पास है आज है, कल को नहीं होगा। और अगर और कोई चीज़ नहीं छीनेगी तो डेथ तो छीन ही लेगी, तो वो तो होना ही है। लेकिन एक ऐसी चीज़ है जो हम लोगों से कभी नहीं छीना जा सकता है, वो है हमारी थॉट। किस सिचुएशन में हम क्या सोचते हैं, इस पे हमारा पूरा कंट्रोल है। हम लोग बैड लक को, लॉस को, सेटबैक को इंटरप्रेट कैसे करते हैं, ये हमारे ऊपर डिपेंड करता है। जो भी मेंटल टूल्स हैं वो हमारे ऊपर डिपेंड करता है। और this is the only thing which can't be assailed. ये इकलौती ऐसी चीज़ है जो हमसे छीनी नहीं जा सकती, और इसको बोला जा सकता है, इसको वो बोलते थे मेंटल फोर्ट्रेस, कि this is the only space which can't be assailed, जो आपसे छीना नहीं जा सकता। बाकी सब कुछ छीना जा सकता है, बाकी सब कुछ आपकी लाइफ से छीना ही जाएगा, लेकिन आप अपने मन में क्या सोचते हैं, कैसे किसी चीज़ को इंटरप्रेट करते हैं, कैसे देखते हैं, आपका जो एटीट्यूड क्या है, नज़रिया क्या है, आपकी लाइफ में जो भी होता है उसको आप कैसे लेते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। ये इकलौती ऐसी चीज़ है जो आपसे नहीं छीना जा सकता है। और उनका जो मैसेज था वो ये था कि जो हैप्पीनेस है that can be found in the mental fortress. तो उनका क्लियर मैसेज था कि लर्निंग में, नॉलेज में आप इन्वेस्ट कीजिए, जो भी मेंटल टूल्स हैं, जो भी इंटेलेक्चुअल टूल किट्स हैं, उसमें आप इन्वेस्ट कीजिए। Now the question arises कि मेंटल टूल्स होते क्या है, इंटेलेक्चुअल टूल किट्स होते क्या हैं। देखिए, जो भी ये विजडम होता है, जो भी हम लोग चीज़ें सीखते हैं, लाइफ की गहराइयों के बारे में सीखते हैं, लोगों के बारे में सीखते हैं, Mindset के बारे में सीखते हैं, किस सिचुएशन में क्या आ, कैसे हम लोग को फंक्शन करना है, जैसे आज जो आपने सीखा, ये सारी चीज़ें मेंटल टूल किट्स होती हैं, इंटेलेक्चुअल टूल किट्स होती हैं, और यही हमें सपोर्ट करता है हम लोग को अपनी लाइफ के अप एंड डाउन्स को फेस करने में, मैनेज करने में, उसको हैप्पीली जीने में। सो, आपने वीडियो को यहाँ तक देखा, उसके लिए बहुत बहुत thank you. अगर आप अपनी लर्निंग जर्नी को हमारे साथ कंटिन्यू करना चाहते हैं तो नीचे हम लोग के कम्युनिटी के लिंक्स दिए, आप हमारे कम्युनिटी के मेंबर बनिए और हम लोग के साथ अपनी लर्निंग जर्नी को कंटिन्यू कर सकते हैं। बहुत बहुत thank you.